हरिद्वार के शिव धनुष की तर्ज पर शिवनाथ नदी में बनेगा लक्ष्मण झूला, जिसको लेकर शहर विधायक अरुण वोरा ने शिवनाथ नदी पहुंचकर स्थल का निरीक्षण किया।
जल्द ही दुर्ग शहर वासियों को अब हरिद्वार के शिव धनुष की तर्ज पर लक्ष्मण झूले की सौगात मिलने जा रही है, जिसके लिए शहर विधायक अरुण वोरा के प्रयास से लक्ष्मण झूला निर्माण करने के लिए 30 करोड़ की राशि प्राप्त हुई है। इसे लेकर शहर विधायक अरुण वोरा ने जल संसाधन विभाग के अधिकारियों के साथ शिवनाथ तट के प्रस्तावित स्थल का निरीक्षण किया और आवश्यक दिशा निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि लक्ष्मण झूले के निर्माण से राजनांदगांव रोड पर बने शिवनाथ पुल से महमरा तक स्मरणीय पिकनिक स्थल बन जाएगा। शहर विधायक अरुण वोरा ने हरिद्वार की तर्ज पर बनने वाले शिव धनुष जैसे लक्ष्मण झूले के स्वरूप की जानकारी देते हुए ये भी बताया, ये लक्ष्मण झूला 250 मीटर लंबा और 3 मीटर चौड़ा होगा। वहीं जल संसाधन विभाग के ईई सुरेश पांडे ने बताया कि विधायक वोरा के आग्रह पर मुख्यमंत्री के निर्देश के अनुसार विभागीय बजट 2022-23 में शहर के लोगों के लिए योजना शामिल की गई है। लक्ष्मण झूला करीब 250 मीटर लंबा और 3 मीटर चौड़ा होगा। डेकोरेटिव डेक के साथ रंगीन लाइटिंग व्यवस्था के साथ लक्ष्मण झूले को बेहद आकर्षक और खूबसूरत बनाया जाएगा। वहीं इंटकवेल के आसपास ही पार्किंग जोन भी बनाया जा रहा है। महमरा छोर पर गार्डन और कैफेटेरिया के साथ फाउंटेन भी यहां पर विकसित किया जाएगा। बहरहाल पूर्ण रूप से निर्मित ये लक्ष्मण झूला लोगों के लिए खास आकर्षण का केंद्र भी होगा। ग्रैंड ACN न्यूज़ के लिए दुर्ग से Naseem Faruki की रिपोर्ट।